So hey guys, कैसे हैं आप सब लोग, I hope that you all are doing well and fine So we are back with another brand new video, another brand new art rock After a big break, so कोई नहीं as an artist उपर निचे तो होता है रहता है आते हैं आज के इस वीडियो के उपर तो आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक oil color art rock जो की Lord Krishna, Krishna, Bhagawan चिगा हम art rock बनाएंगे and I am really excited for the art rock and I hope so कि आप लोगों को भी उतना ही मजा है throughout the video, throughout the art rock and guys, बात करें colors की, तो जो colors है वो है Camel के 12 shades के oil colors है जो कि आपको 9 ml की tubes मिल जाती है, as an beginner आप उन्हें बाइक कर सकते हो बहुत ही अच्छी quality colors है, as a professional artist भी आप उसका use कर सकते हो उसके अलावा जो canvas में use कर रहा हूँ, वो है linen canvas, but like वो थोड़ा सा costly होता है अगर आप recently इस media में work करना start किये हो, then I will recommend you कि आप एक normal canvas के साथ जाओ and उसके साथ साथ आप एक canvas paper भी use कर सकते हो तो आपके साथ से, आपको जो comfortable लगे आप उसे use कीजेगा, okay और बात करें brush की तो जो brushes यहाँ यहाँ खर रहा हूँ, लग-अलग types के brush में यहाँ यहाँ यूज कर रहा हूँ synthetic brush and also hog brush भी, यहाँ यूज कर रहा हूँ synthetic brushes में मैं flat brush and also round brush भी उस कर रहा हूँ तो वो किस तरह से अलग अलग पाड के उपर मैं उनका यूज़ करूगा और वो किस तरह से करता हूँ आगे जाके आपको वीडियो में देखने को मिली जाए और जो भी मैं materials यूज़ कर रहा हूँ सारे materials के link में निचे description में आपको provide कर दूँगा तो अगर आपको चाहिए तो वहां से आप चेक कर सकते हो So now without wasting any more time let's get started on today's artwork And यह रही अपनी reference image जो हम आज के इस artwork में draw करने वाले है तो basically this one is a digital artwork जो की मुझे as a reference मिली थी तो इसी को थोड़ा सा modify करेंगे थोड़ा से इसमें improvement करेंगे and like किस तरह से हमें skin tone इसमें add कर सकते है किस तरह से realistic दिखा सकते है वो दिखाने की उस तरह से दिखाने की try करेंगे तो इसकी link भी मैं निचे description में pink कर दूँगा वास्य आप download कर सकते हो so यहाँ पर guys जो outline है वो मैंने पहले से draw कर ली है with the help of gridline method तो जब भी आप आप आपना artwork shading के लिए start करो उससे पहले आपकी जो outline होती है उसे जितना perfectly आप draw कर सकते हो उतना perfectly draw करने की try करो because जितनी perfect आपकी outline होगी उतना ही perfect बात मुझा कि आपका artwork लगेगा at the end तो यहाँ पर मैं hair से shading करना start कर रहा हूँ and ऐसे ऐसे like उपर से नीचे तक shading करता चला जाओंगा and guys video इन तक जरूर देखेगा because आपको जो भी मैं यहाँ पर colors apply कर रहा हूँ जो भी shades apply कर रहा हूँ जो भी चीज़े में आपके साथ share कर रहा हूँ उने अच्छी तरह से आप observe कीज़ेगा उसी के through आपको सेखने को मिलेगा and as an artist one of the most important thing is the observation right तो जितने अच्छी तरह से आप observe कर सकते हो सारे चीज़े उतने ही fastly आप learn करोगे so observe all the artwork जो मैं बना रहा हूँ and video इन तक देखेगा तो guys यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ अगर हम reference image देखे तो overall the hairs में एक black color देखने को मिल रहा है तो यहाँ पर मेरी planning यही है कि मैं firstly एक black color की layer overall the hairs add करूँगा and then उसके बाद जो भी हमें particular shades या strokes दिख रहे है white color में hairs में overall वह में फिर उसके बाद एक और layer add करके वहाँ पे paint करूँगा तो कुछ इस तरह से like जब भी आप किसी part के उपर approach करते हो paint करने के लिए draw करने के लिए तो आपको पहले एक planning बना लेनी है कि किस तरह से हम उस part के उपर उस artwork के part के उपर work कर सकते हैं ओके तो quickly overall the hairs जो black color है वह add कर लेते हैं and next part के उपर फिर बढ़ेंगे so now हमने यहाँ पर overall the hairs एक black color का tone add कर दिया है and now कि हम जो particular strokes हमें दिख रहे है reference image में वह add करने के try करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो में एक white color का यूज करके एकदम भी white color में यहाँ पर नहीं यूज करना थोड़ा सा grey color भी आप यूज कर सकते हो and उसके बाद औरे clear एड करके फिर थोड़ा सा और उसे वहाँ पर जो highlighted part है वहाँ और थोड़ा सा light color दिखा सकते हो ताकि आपकी जो shade से उनमें थोड़ा सा contrast दिख रहा है ताकि वह values भी उतनी ही अच्छी तरह से दिखे तो आप इनका किस तरह से use कर सकते हो कि अगर आप देखोगे यह थोड़े से hard आते इनके जो hairs होते हो थोड़े से hard होते तो आप इनका किस तरह से use कर सकते हो for the blending purpose ओके तो जो hairs में मैंने strokes apply के है थे तो उनकी जो ages है वो मुझे smooth दिखाने तो उसके लिए मैं क्या करूँगा इनकी like जब मैं first layer add करता हूँ gray color के साथ देन उसके उपर में इनका directly apply करूँगा तो उसके उपर में इनका directly apply करूँगा करनी है वहाँ पर मैं apply करूँगा उसके उपर भी आपको देखने को मिल जाए और यहाँ पर मैं यूज कर रहा हूँ एक zero point का brush because मुझे यहाँ एक sharp strokes चाहिए तो sharp stroke के लिए मैं यहाँ एक zero point का long stroke pointed brush यूज कर रहा हूँ उसी के साथ साथ मैं यह ध्यान में रख रहा हूँ क कहां पर किस तरह से hairs की direction आ रही है right क्यूंकि hairs draw करते समय हमें hairs की direction होती है उसी direction में strokes apply करने होती है ताकि वह बात दिन जाके आप क्या eye stroke में भी वह दिखे चीज direction of the hairs right तो उस तरह से आप draw कर सकते हो और मैं थोड़ा सा उसको फिर hairs को blend भी कर रहा हूँ ताकि उतनी भी sharp edges ना दिखे उसकी है ना वो थोड़ा सा merge हो hairs में so here we complete the hairs अब आते skin के उपर and guys if you are new on my youtube channel अगर इस चेहरो का आप पहली बार देख रहे हो then don't forget to subscribe the channel and ये वीडियो कैसा लगा ये artwork कैसा लगा अगर आपको अच्छा लगा हो then एक like कीज़ेगा वीडियो को and also आपको कैसा लगा नीचे commentation में जरूर बताना मैं आप सभी लोगों के comment समेशा read करता हो and उस उसी के through हमें motivation मिलती है कि नए नए वीडियो आपके लिए लाते रहे so don't forget to like, comment and subscribe to the channel तो बात करें face की तो face के उपर आपको overall the face आपको एक blue tone देखने को मिल रहा होगा right तो उसी की हमें dark tones, light tones and mid tones दिखानी है और उसके लिए like ए चीज आपके totally आपके observation skills के ओपर depend करती है कि कितने अच्छे तरह से आप उसे कितने अच्छे तरह से आप observe करते हो कितने अच्छे तरह से उन्हें जो shade से उन्हें capture करते हो right तो यहाँ पर हमारी जो main shade होगी वह होगी cobalt blue और उसके साथ जहाँ पर मुझे white tone चाहिए उसमें मैं white add करूँगा और जहाँ पर मुझे थोड़ा सा dark tone चाहिए वहाँ पर मैं black add करूँगा और उसके साथ-साथ like black and white दोनों का add करते होए थोड़ा सा dull shade मुझे जहाँ पर चाहिए थोड़ा सा dull skin tone जहाँ पर चाहिए वहाँ पर मैं वह दो कि मैं एकदम से वह final touch up यहाँ पर नहीं add कर रहा लाइक उसमें थोड़ा सा time लगता है आपको multiple layers add करनी होती है एक ही बार आपको सारी चीज़े समझ में नहीं आती है उसको थोड़ा सा time देना पड़ता है आपकी observation skills लाइक एकदम से पूरे reference image को नहीं capture कर पाती है तो जितन आपको time देना पड़ता है मैं यहाँ पर multiple layers add कर रहा हूँ जो highlighted part है वह मैं बात में जाके add करूँगा जब थोड़ा सा मेरा artwork finish हो जाए फिर final touch up में highlights के उपर फिर work करता हूँ तो कुछ इस तरह से आपको planning करके overall the artwork work करना है और मैंने पूरे face के उपर जात्तर करके जो हमारे round brush है synthetic round brush उसी का use किया है मुझे उतना लएक flatter brush use करने की जरूरत नहीं पड़ी और उसके बाद फिर दो tones को blend करने के लिए थोड़ा सा smudge करने के लिए मैं जो हमारा hawk brush होता है जो मैंने दिखाया आपको उसका use कर रहा हूँ and guys जो भी color shades आपको reference image में आपकी reference image में दिख रह ही कि नहीं या फिर आपको जैसाद चाहिए उस तरह से वह shade आ रही कि नहीं वह पहले देखो and then ही उसे apply करो art brush के उपर direct जाके वह पर दो colors match करो ऐसा मत करो firstly आपको palette के उपर सारी colors बनाने है and then art brush के उपर उसे apply करना है वह बहुत ही जादा फिर आपको simplify हो जाएगे सारी technique य उसमें एक depth आपको दिख कर आ रही होगी right तो किस किस वज़े से आ रही है because हमने mid tones dark tones and highlights के बीच में वह contrast दिखा है right जितने अच्छी तरह से आप वह contrast दिखा थे वह अपने art brush में उतने ही वह depth आपके art brush में आती है and now we are adding the final touch ups जो भी highlighted part है या फिर particular hairs या पर जो more funk हम कह सकते है वह मैं add कर रहा हूँ and थोड़ा सा artistic look देने के लिए मैंने background and also थोड़ा सा आप chest के उपर आप देखोगी वह artistic way से मैंने draw किया है तो कुछ उस तरह से आप अपने art brush में आपके हिसाब से draw कर सकते हो so guys that's all for today's video I hope you guys enjoy today's video and learn something throughout this video and I hope कि आपको या artwork अच्छा लगा हो अगर अच्छा लगा हो then hit the like button and don't forget to subscribe the channel so मिलते है हम आप से next video में with the next artwork so till then take care bye bye and draw कर ते रहिएगा कर अच्छा लगा हो झाल